Hello everyone, welcome to Learner Bee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class7th Maths की बुक का चैप्टर थ्री। तो हम इससे पहले three point one, three point two cover कर चुके हैं, थ्री पॉइंट थ्री के भी तीन क्वेश्चंस हम लोग देख चुके हैं। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर। इसमें हमें क्या है बता रखा है कि एक बच्चा है, उसके फर्स्ट टर्म में कितने मार्क्स आए और सेकंड टर्म में कितने मार्क्स आए सारे के सारे सब्जेक्ट्स में, और हम लोगों को इसकी हेल्प से डबल बार ग्राफ ड्रॉ करना है। तो अभी बार ग्राफ मैं आपको सिखाऊंगी कि कैसे ड्रॉ करते हैं, और डबल बार ग्राफ, डबल में कुछ नहीं, सिंपल ही होता है वो भी, वो कैसे ड्रॉ करते हैं। तो और पहले हम कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं बार ग्राफ ड्रॉ करने से पहले। पहला क्वेश्चन है, in which subject has the child improved his performance the most. तो कौन से सब्जेक्ट में चाइल्ड की जो बच्चा है उसके सबसे ज़्यादा अच्छी इंप्रूवमेंट कौन से सब्जेक्ट में हुई है। तो ये चीज़ हम लोग कैसे पता लगा सकते हैं, ये चीज़ हम लोग पता लगा सकते हैं मार्क्स के डिफरेंस को देख के, है ना। तो सबसे ज़्यादा मार्क्स में डिफरेंस किस में आ रहा है, तो देखिए सिक्सटी सेवन से सेवेंटी में गए तो तीन नंबर का डिफरेंस है, है ना। सेवेंटी टू से अब ये तो कम हो गई, इंप्रूव थोड़ा ना हुआ है। अब यहाँ पे देखिए कितने मार्क्स का इंप्रूवमेंट है, five six seven, seven marks का इंप्रूवमेंट है। यहाँ पे है फोर मार्क्स का इंप्रूवमेंट और यहाँ पे है टू मार्क्स का इंप्रूवमेंट। वैसे तो हम जब बार ग्राफ देखेंगे ना तो बार ग्राफ में भी हमें बड़े अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि उसमें हमें सीधा ऊँचा नीचा दिखेगा। तो यहाँ पे हमें क्या समझ आता है कि सबसे ज़्यादा इंप्रूवमेंट उसके बच्चे की कौन से सब्जेक्ट में हुई है, तो सबसे ज़्यादा इम्प्रूवमेंट बच्चे की मैथ्स में हुई है। तो मैथ्स है उसकी सबसे ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुई है। और सबसे कम इम्प्रूवमेंट किस में हुई है, मतलब मार्क्स तो बढ़े हैं, इम्प्रूवमेंट का मतलब होता है मार्क्स बढ़ रहे हैं, बट मार्क्स बहुत सबसे कम किस में बढ़े हैं। तो देखिए हम लोगों ने देखा था मैथ्स में काफ़ी ज़्यादा बढ़े हैं। मैथ्स में कितने बढ़े हैं, फाइव सिक्स सेवन मार्क्स बढ़े हैं मैथ्स में हम लोगों ने देखा। इसमें कितने बढ़े हैं इंग्लिश में, इंग्लिश में तीन नंबर बढ़े हैं। इसमें कितने, इसमें तो कम हुए हैं, माइनस में गए हैं। इसमें बढ़े हैं चार और सोशल साइंस में बढ़े हैं दो। तो सबसे कम किस में बढ़े हैं, सबसे कम जो मार्क्स बढ़े हैं ना वो सोशल साइंस में। अभी हम लोग बार ग्राफ से भी सारी की सारी चीज़ें देखेंगे, पहले मैं आपको इससे बता दे रही हूँ, फिर बार ग्राफ में भी देखेंगे। तो सोशल साइंस में बढ़े हैं सबसे कम। परफॉर्मेंस गो डाउन, मतलब परफॉर्मेंस गिरी किस में है, तो हिंदी में हमें परफॉर्मेंस गिरती हुई उस बच्चे की दिखती है। तो हिंदी में बच्चे की परफॉर्मेंस गिरी है। तो सबसे ज़्यादा इम्प्रूव किस में किया है बच्चा, मैथ्स में, और सबसे ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुई है उसकी मैथ्स में, और सबसे कम इम्प्रूवमेंट हुई है उसकी सोशल साइंस में। तो सबसे ज़्यादा इम्प्रूवमेंट मैथ्स में हुई है और सबसे कम इम्प्रूवमेंट उसकी सोशल साइंस में हुई है। और मतलब इम्प्रूवमेंट होने की बजाय मतलब उसका परफॉर्मेंस गिरा किस में है, इम्प्रूव तो क्या ही होता उसका परफॉर्मेंस तो और नीचे गिर गया, नीचे गिरा है उसका परफॉर्मेंस हिंदी में। तो ये तीनों हमने देख लिए। अब हम ज़रा देखते हैं कि उसका परफॉर्मेंस किसकी हेल्प से, उस अब हम बार ग्राफ की हेल्प से देखते हैं। तो सबसे अच्छा परफॉर्मेंस का मैथ्स में रहा, सबसे कम इम्प्रूवमेंट उसकी सोशल साइंस में हुई और मार्क्स कम हुए हैं हिंदी में। अब यही चीज़ हम लोग बार ग्राफ की मदद से देखते हैं।
देखिए, यहाँ पर हम लोगों को बार ग्राफ दिखा रखा है। बार ग्राफ किस किस के बीच में बनता है? बार ग्राफ देखिए हमेशा बनता है जो दो कंडीशंस हमें गिवन होती हैं। यहाँ पर एक तो हमें गिवन था सब्जेक्ट की सब्जेक्ट हमें अलग अलग काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स दे रखे हैं और मार्क्स दे रखे हैं कि उस सब्जेक्ट में उस बच्चे के कितने नंबर आए हैं। तो सब्जेक्ट हम लोगों ने देखा कि कौन कौन से थे। हमने टेबल में अभी थोड़ी देर पहले देखा था कि English, Hindi, math, science, social science, ये सारे के सारे उसके क्या थे? सब्जेक्ट्स थे। तो जो सब्जेक्ट्स का था ना, वो हम लोग इसको ऐसे देखिए, बार ग्राफ हमेशा ऐसे बनता है, एक ऐसी लाइन होती है, ऐसी हॉरिजॉन्टल बोलते हैं इसे, इसको हम एक्स एक्सिस बोलते हैं, और ये ऐसी लंबी ऐसी सीधी लाइन होती है, इसको हम लोग वाई एक्सिस बोलते हैं। तो इन दोनों के बीच में ही बार ग्राफ बनाया जाता है। तो एक साइड तो हम लोग ले लेंगे सब्जेक्ट कि कौन कौन से उसके सब्जेक्ट थे, तो इंग्लिश, हिंदी, मैथ, साइंस और सोशल साइंस। एक तरफ हमने एक्स एक्सिस पे सब्जेक्ट ले लिए और दूसरी तरफ हम लोगों ने क्या ले लिए? मार्क्स ले लिए। तो मार्क्स हम लोगों के क्या क्या थे? मार्क्स हमारे सारे के सारे हंड्रेड में से थे ना, आउट ऑफ हंड्रेड हमारे मार्क्स हैं, तो हम लोग हंड्रेड तक का बार ग्राफ बनाएंगे। तो ज़ीरो से लेकर के हंड्रेड तक का बार ग्राफ बनाना ईजी होता है ना, क्योंकि स्केल देखिए यहाँ पर हम लोगों ने टेन का स्केल लिया है, स्केल लिया है हम लोगों ने टेन मार्क्स का। तो यहाँ पे देखिए ऐसे करके ले लेते हैं कि फर्स्ट टर्म में हम लोगों के कितने मार्क्स थे, सेकेंड टर्म में कितने थे। तो फर्स्ट टर्म वाले के लिए हम लोग ऐसा कर देते हैं कि फर्स्ट टर्म के जो मार्क्स थे उसके लिए हम लोग ये बना देते हैं ऐसे करके। यहाँ पे मैं रेड रेड वाला कर देती हूँ फर्स्ट टर्म के मार्क्स के लिए, ठीक है। तो ये जो है फर्स्ट टर्म के मार्क्स हैं, उसके लिए हम लोगों ने रेड कर लिया है, और सेकंड टर्म के मार्क्स के लिए हम लोग वो कर लेते हैं। अभी बनाऊंगी तो आपको समझ में आ जाएगा कि कौन से टर्म में कितने मार्क्स थे। तो यहाँ पे हमने एक तरफ क्या ले लिया, मार्क्स ले लिए, और एक तरफ हम लोगों ने ले लिया सब्जेक्ट। अब देखिए ज़रा, अब सबसे पहले इंग्लिश के मार्क्स देखते हैं। इंग्लिश में फर्स्ट टर्म में आप लोग बुक खोल सकते हैं, इंग्लिश में फर्स्ट टर्म में आए थे सिक्सटी सेवन नंबर, ठीक है। इंग्लिश में फर्स्ट टर्म में सिक्सटी सेवन आए थे और सेकंड टर्म में आए थे सेवेंटी। तो सिक्सटी सेवन तक आपका पहला वाला जो है, जो फर्स्ट वाला है ना, ये हमारा फर्स्ट टर्म का है। तो फर्स्ट जो भी पहला है ये फर्स्ट टर्म के हैं और ये वाले सेकंड टर्म के मार्क्स हैं। तो आगे वाला फर्स्ट टर्म है, पीछे वाला सेकंड टर्म है। इस तरीके से आप लोग याद रख सकते हैं। तो फर्स्ट टर्म में उसके सिक्सटी सेवन थे, तो देखिए सिक्सटी सेवन तो किसके बीच में आएगा, सिक्सटी सेवन, सिक्सटी और सेवन के बीच में आएगा, मगर सेवेंटी के पास ज़्यादा को, सेवेंटी के पास को ज़्यादा जाएगा। तो इस तरीके से हम लोगों ने सिक्सटी सेवन मार्क्स का ये बना दिया। और इंग्लिश में सेकंड टर्म में उसके सेवेंटी आए हैं, तो पूरा का पूरा सेवेंटी तक जाता हुआ हम लोगों ने बार ग्राफ बना दिया। तो देखिए यही होता है डबल बार ग्राफ, मतलब एक ही, जैसे कि इंग्लिश है, इंग्लिश के आप लोगों ने दो बार ग्राफ बनाए ना इंग्लिश पे, क्योंकि फर्स्ट टर्म के भी मार्क्स हैं और इसमें सेकंड टर्म के भी मार्क्स हैं। तो जैसे सिंगल बार ग्राफ बनता है उसमें ही एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बस दे देते हैं, वहीं पर आप सेकंड बार ग्राफ इस तरह से बना सकते हैं। तो इंग्लिश में उसके फर्स्ट टर्म में आए थे सिक्सटी सेवन और सेकेंड टर्म में उसके सेवेंटी आए थे तो हमने इस तरीके से बार ग्राफ बना दिया। अब हिंदी में हिंदी में उसके फ़र्स्ट टर्म में सेवेंटी टू आए थे और सेकेंड टर्म में सिक्सटी फाइव आए थे। हिंदी में उसके फ़र्स्ट टर्म में आए थे सेवेंटी टू और सेकेंड टर्म में उसके सिक्सटी फाइव आए थे। तो सेवेंटी तक जाता हुआ बार ग्राफ खींच दीजिए हिंदी से फ़र्स्ट टर्म के लिए, फ़र्स्ट टर्म के लिए ये आ गया। और सेकेंड टर्म के लिए सिक्सटी फाइव आए थे तो सिक्सटी से थोड़ा सा ऊपर सिक्सटी फाइव उसके हिंदी में आए थे। मैथ्स में उसके फ़र्स्ट टर्म में एट्टी एट आए थे तो एटी एट आए थे तो यानी कि नाइन्टी और एटी के बीच में कुछ बनेगा, है ना? तो नाइन्टी और एटी के बीच में ऐसे करके नाइन्टी से नीचे एटी से ऊपर तो एटी एट एटी एट वाला फ़र्स्ट टर्म का बार ग्राफ ये बन गया और सेकंड टर्म में नाइन्टी फाइव आए थे तो नाइन्टी फाइव के लिए नाइन्टी फाइव किस किस के बीच में आएगा? नाइन्टी फाइव तो नाइन्टी और हंड्रेड के बीच में आएगा ना तो यहाँ पे हम लोगों ने नाइन्टी फाइव का बार ग्राफ बना दिया। अब साइंस में उसके फ़र्स्ट टर्म में एट्टी वन आए थे तो एट्टी वन मतलब एट्टी से जस्ट बिल्कुल हल्का सा ऊपर तो जस्ट हल्का सा ऊपर तो हम लोगों ने ये ऐसे करके बना दिया। फिर सेकेंड टर्म में उसके एटी फाइव आए थे तो नाइन एटी फाइव के लिए तो एट्टी और नाइन्टी नाइन्टी के जस्ट बीच वाला तो ये बन गया। नेक्स्ट है सोशल साइंस में उसके सेवेंटी थ्री आए थे फ़र्स्ट टर्म में तो यानी कि सेवेंटी थ्री तो सिक्सटी और सेवेंटी के बीच में बट सिक्सटी की तरफ़ को थोड़ा सा ज़्यादा तो ये आ जाएगा। सॉरी सिक्सटी और सेवेंटी नहीं सेवेंटी थ्री है ना तो सेवेंटी और एट्टी के बीच में आएगा ना सेवेंटी थ्री तो तो ये फ़र्स्ट टर्म में उसके सेवेंटी थ्री आए थे और सेकंड टर्म में उसके सेवेंटी फाइव आए थे तो वो हल्का सा ऊपर बन जाएगा। तो देखिए जो ग्राफ होते हैं ना वैसे तो मतलब इस तरीके से बताना तो आप लोग स्केल वगैरह यूज़ करेंगे तो ज़्यादा आसान उसको हो जाता है समझना। तो बेसिकली देखिए ज़रा यहाँ पर अगर हम बनाने की कोशिश करें तो इस तरीके से आपको एक लाइन खींचनी है और इस तरीके से एक लाइन खींचनी है। यहाँ पर आपको सारे मार्क्स लिख देने हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने किस किस के लिखे थे? हिंदी या फिर इंग्लिश जो भी लिखना है। सबसे पहले कोई सा भी लिख लीजिए, हिंदी लिख लीजिए, इंग्लिश लिख लीजिए, मैथ्स लिख लीजिए, साइंस लिख लीजिए और सोशल साइंस। फिर उसके बाद इस तरफ़ आपको लिखने हैं मार्क्स। तो मार्क्स में ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे, ज़ीरो, फिर उसके बाद टेन, फिर ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, ठीक है, फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी, तो इस तरी, इस तरह तक आप लोग जाते जाएँगे। फिर हिंदी में कितने मार्क्स हैं, सपोज़ करिए कि हम लोगों को, मैं तो ये ग्राफ थोड़ा छोटा बन गया इसमें, है ना, तो हिंदी में वैसे तो सेवेंटी टू थे, तो सेवेंटी तक अगर जाएगा यहाँ पे तो सेवेंटी से ऊपर, तो हिंदी का जो ग्राफ होगा वो सेवेंटी से ऊपर तक जाएगा। और फिर उसके बाद सेकेंड टर्म में उसके हिंदी में थे सिक्सटी फाइव, तो सेवेंटी, सिक्सटी और सेवेंटी के बीच में ऐसे करके चला जाएगा। इस तरीके से आप लोग ग्राफ बनाते हैं, बस सिंपल सा होता है। जैसे कि जो भी आपको गिवन है, हिंदी के मार्क्स गिवन है, इधर मार्क्स हैं सेवेंटी हैं, तो ये ग्राफ सेवेंटी तक चला जाएगा। अगर सिक्सटी होते तो ये ग्राफ सिक्सटी तक चला जाता। तो फर्स्ट टर्म में सपोज करिए सेवेंटी है तो सेवेंटी तक, सेकंड टर्म में सिक्सटी है तो हिंदी पे ही सिक्सटी तक। तो एग्जाम्पल दे के बता रही हूँ मैं आपको कि किस तरीके से ग्राफ ड्रॉ किया जाता है। होपफुली आ गया होगा समझ। अब नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए question number five consider the data collected from the survey of a colony तो एक कॉलोनी का सर्वे हुआ है और उसमें हम लोगों से मतलब हमारे पास हमें डाटा गिवन है। तो इसमें बताया गया है कि फेवरेट स्पोर्ट का डाटा है। तो क्रिकेट कितने लोगों को देखना पसंद है और कितने लोगों को उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। क्रिकेट के बास्केटबॉल स्विमिंग हॉकी एथलेटिक्स इसमें कितने लोग इसको सिर्फ़ देखते हैं और कितने लोग ये गेम खेलते भी हैं। तो इसका डाटा हम लोगों को यहाँ पर दे रखा है। अब पहला क्वेश्चन है ड्रॉ डबल बार ग्राफ तो डबल बार ग्राफ हम लोग बना लेंगे, बहुत ईजी होता है डबल बार ग्राफ बनाना। अभी थोड़ी देर पहले तो देखा था, कैसे बनाएँगे हम लोग डबल बार ग्राफ तो इस तरफ़ से जैसे कि आप लोग वो बना देंगे कि स्पोर्ट कौन सा है, एक तरफ़ स्पोर्ट लिख देंगे और एक तरफ़ वॉचिंग एंड पार्टिसिपेटिंग लिख देंगे। अभी हम देखेंगे। अब which sport is most popular अब आपसे पूछा गया है कि इसमें से सबसे ज़्यादा पॉपुलर स्पोर्ट कौन सा है? पॉपुलर स्पोर्ट का मतलब है कि सबसे ज़्यादा कौन सा स्पोर्ट देखना पसंद है? तो यहाँ पे देखिए ना, यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी लोग देखते हैं और सिक्स ट्वेंटी खेलते हैं। अब इतना ज़्यादा तो कोई भी नहीं है। तो यानी कि सबसे ज़्यादा पॉपुलर स्पोर्ट कौन सा है? सबसे पॉपुलर स्पोर्ट तो भाई क्रिकेट है है ना? तो क्योंकि देखिए सबसे ज़्यादा डाटा इसका है, जिसका सबसे ज़्यादा डाटा होगा वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर होगा। नेक्स्ट है which is more preferred watching और पार्टिसिपेटिंग इन स्पोर्ट्स तो लोगों को पार्टिसिपेट करना पसंद होता है या देखना ज़्यादा पसंद होता है? तो देखिए हम, देखिए ना, यहाँ पर पार्टिसिपेट तो कितने कम लोग कर रहे हैं बट देख तो बहुत ज़्यादा लोग रहे हैं। तो पार्टिसिपेटिंग नहीं पसंद होता लोगों को लोगों को तो बैठ करके मज़े से देखना पसंद होता है। तो लोगों को वॉचिंग यानी कि लोगों को देखना ज़्यादा पसंद है एज कंपैरिजन टू पार्टिसिपेट करना। तो मोस्ट पॉपुलर गेम कौन सा है? क्रिकेट और लोगों को देखना ज़्यादा पसंद है या फिर पार्टिसिपेट करना तो देखना, क्योंकि देखिए ना, देख इतने लोग रहे हैं बट पार्टिसिपेट उसके आधे। तो देखिए चार सौ फोर सेवेंटी देख रहे हैं बट पार्टिसिपेट सिर्फ़ थ्री ट्वेंटी कर रहे हैं। और फाइव हंड्रेड टेन देख रहे हैं और पार्टिसिपेट थ्री ट्वेंटी कर रहे हैं। तो मतलब लोगों को पार्टिसिपेट कम करते हैं, गेम्स देखते ज़्यादा हैं। तो अब हम लोग इसका डबल बार ग्राफ बनाना देखते हैं कि कैसे बनेगा। तो यहाँ पर देखिए हमें बार ग्राफ बता रखा है, इस तरफ़ क्या है, इस तरफ़ नंबर ऑफ़ पीपल जो उसको देख रहे हैं या फिर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो वॉच जो कर रहे हैं वो लाइट ग्रे है और जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो वाला हमने किससे कर रखा है, वो वाला पूरा ब्लैक से हमने दिखा रखा है। तो कितने लोग देख रहे हैं वो ग्रे से है और कितने लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो से है, ब्लैक से। तो क्रिकेट क्रिकेट कितने लोग देख रहे थे? क्रिकेट तो देखिए हम लोगों को डेटा दे रखा था ना, क्रिकेट कितने बच्चे देख रहे थे या कितने लोग देख रहे थे? ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी लोग वॉच कर रहे थे उसे और पार्टिसिपेट कितने कर रहे थे उसमें? सिक्स ट्वेंटी पार्टिसिपेट कर रहे थे। तो आप लोगों ने यहाँ पे स्केल कितने का लिया हुआ है? स्केल लिया हुआ है one centimetre is equals to hundred people, मतलब एक सेंटीमीटर में सौ लोग आ रहे हैं। तो ज़ीरो ज़ीरो से zero hundred, two hundred, three hundred, four hundred से लेकर के थर्टीन हंड्रेड तक हम लोग लेकर के जा रहे हैं। क्यों लेकर के जा रहे हैं इतना? क्योंकि हमें ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी इसमें दिखाना है। तो ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी किस किस के बीच में आएगा? तो देखिए थर्टीन हंड्रेड और ट्वेल्व हंड्रेड के बीच में, है ना, ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी आएगा, क्योंकि ट्वेल्व हंड्रेड से तो ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी बड़ा है बट थर्टीन हंड्रेड से छोटा है, तो इन दोनों के बीच में कहीं पर ये आ जाएगा। तो यहाँ पे है ना, इधर इधर यहाँ से जाता हुआ ऐसे करके ग्राफ हम बना देंगे। ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी लोग देख रहे हैं और पार्टिसिपेट कितना कर रहे हैं? सिक्स ट्वेंटी। तो सिक्स ट्वेंटी लोग ही पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो सिक्स ट्वेंटी किस किस के बीच में आएगा? सिक्स ट्वेंटी तो सिक्स हंड्रेड और सेवन हंड्रेड के बीच में आएगा, है ना। तो सिक्स हंड्रेड और सेवन हंड्रेड के बीच में देखिए यहाँ पे, यहाँ से लेकर के यहाँ तक आप क्रिकेट में बना देंगे। तो देखिए ये वाले लोग तो वॉच वॉचिंग और ये वाले पार्टिसिपेटिंग। तो क्रिकेट का हम लोगों ने देख लिया। अब बास्केटबॉल का इसी तरीके से, बास्केटबॉल कितने लोग देख रहे हैं? बास्केटबॉल देख रहे हैं फोर सेवेंटी पीपल। तो फोर सेवेंटी किस किस के बीच में आएगा? फोर हंड्रेड और फाइव हंड्रेड के बीच में। तो मतलब फाइव हंड्रेड की तरफ को ज़्यादा जाएगा। इतने लोग वॉच कर रहे हैं और पार्टिसिपेट कितने कर रहे हैं? थ्री ट्वेंटी कर रहे हैं। तो थ्री ट्वेंटी, थ्री हंड्रेड और फोर हंड्रेड के बीच में, तो थ्री ट्वेंटी लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अब आता है स्विमिंग। स्विमिंग कितने लोग देख रहे हैं? स्विमिंग देख रहे हैं फाइव हंड्रेड टेन लोग। तो स्विमिंग का आ रहा है फाइव हंड्रेड टेन का। भी देखिए आप टेबल प्लीज़ बुक में से देख लीजिए, है ना, थोड़ा सा स्क्रीन की प्रॉब्लम है, मैं दिखा नहीं सकती आपको। स्विमिंग कितने लोग वॉच कर रहे हैं, जो देख रहे हैं वो है फाइव हंड्रेड टेन और पार्टिसिपेट कर रहे हैं थ्री हंड्रेड ट्वेंटी। तो देख रहे हैं कितने लोग, फाइव हंड्रेड टेन, फाइव हंड्रेड टेन लोग देख रहे हैं और पार्टिसिपेट कितने लोग कर रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं थ्री ट्वेंटी। तो थ्री हंड्रेड और फोर हंड्रेड के बीच में आ जाएगा थ्री ट्वेंटी, है ना। हॉकी कितने लोग देख रहे हैं? हॉकी जो देख रहे हैं वो फोर थर्टी देख रहे हैं और पार्टिसिपेट हॉकी में कर रहे हैं टू फिफ्टी हॉकी। तो हॉकी की अगर हम बात करें तो हॉकी कितने लोग देख रहे हैं? फोर थर्टी। तो फोर थर्टी किसके बीच में आएगा? फाइव फोर, फाइव हंड्रेड और फोर हंड्रेड के बीच में आएगा ना। तो ये देखिए यहाँ से ऐसे करके लेके जा रहे हैं ये। और पार्टिसिपेट कितने कर रहे हैं? पार्टिसिपेट तो सिर्फ टू ट्वेंटी कर रहे हैं। तो टू ट्वेंटी तो किसके बीच में आएगा? थ्री हंड्रेड और टू हंड्रेड के बीच में आ जाएगा टू ट्वेंटी। एथलेटिक्स कितने लोग देख रहे हैं? एथलेटिक्स देखिए देख रहे हैं टू फिफ्टी। तो एथलेटिक्स टू फिफ्टी लोग देख रहे हैं तो टू हंड्रेड और थ्री हंड्रेड के बीच में आ जाएगा। और पार्टिसिपेट कितने लोग कर रहे हैं? तो हंड्रेड से जस्ट ऊपर थोड़ा सा फाइव, वन हंड्रेड फाइव लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो इस तरीके से देखिए ग्राफ ड्रॉ होते हैं। सिंपल सा एक तरफ आप लोगों को ले लेना है कि कौन सा स्पोर्ट है, है ना। एक तरफ आप लोगों ने स्पोर्ट ले लिया और दूसरी तरफ आप लोगों ने कितने लोग देख रहे हैं, नंबर ऑफ पीपल, मतलब नंबर ऑफ पीपल ले लिया। क्यों? क्योंकि कुछ लोग देख रहे हैं और कुछ लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो देखने वाले तो जो है वो ग्रे से और पार्टिसिपेट करने वाले हमने ब्लैक से, मतलब डार्क ग्रे से कह लीजिए दिखाए हैं। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए हम लोगों को क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला गया है take the data giving the minimum and maximum temperature of various cities given in the beginning of the chapter. तो चैप्टर के बिगिनिंग में, आपके चैप्टर के स्टार्टिंग में एक टेबल थ्री पॉइंट वन है, उसका डाटा आप लोगों को उठाना है और उसका डबल बार ग्राफ प्लॉट करना है। तो इसमें बताना है कि कौन सी सिटी जो है has the largest difference in the minimum and maximum temperature. तो ये देखते हैं।